नमस्कार, मैं रिया और आप देख रहे हैं Doctor Saheb. Doctor Saheb के आज के इस वीडियो में हमारे साथ चर्चा करने के लिए मौजूद है बिहार की जानी मानी पीडियाट्रिशियन डॉक्टर समीक्षा शर्मा। तो Doctor Saheb, अब पहले तो बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद रिया जी, आपने मुझे अपने चैनल पे आने का मौका दिया।
मैम, अगर हम बच्चों की जैसे बात कर रहे हैं, बच्चों में देखा जाता है कि गर्मियों के मौसम में वैसे तो कई समस्याएं होती हैं, उसमें से एक चकत्ते होने की समस्या, रैशेस की समस्या, घमौरियाँ भी बहुत ज़्यादा होती हैं। ऐसे में ये जो समस्या है उससे बच्चों को कैसे बचाया जाए?
जी, गर्मियों में स्किन रैश काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम है जो कि बच्चे लेके आते हैं। एक तो गर्मियों में आप देखोगे कि तो स्वेटिंग ज़्यादा होती है बच्चों की, ठीक है? तो जब स्वेटिंग होता है तो उनके जो पोर्स होते हैं वो क्लॉग हो जाते हैं, एक ढंग से जिसको समझिएगा तो ब्लॉक हो जाते हैं। उस वजह से रैशेज़ हो गए, एक्ने हो गए, या जो कॉमन प्रॉब्लम है, मान लीजिए कोई बच्चे को अर्टिकेरिया है या कोई भी स्किन का प्रॉब्लम है, तो ये सारा चीज़ बढ़ जाता है। तो एक तो हमें एक तो रैश अलग होता है, एक रैश ये भी होता है कि आप किसी तरह का दवा खा लिए हो या कोई एंटीबायोटिक सूट नहीं किया हो, कोई और दवा सूट नहीं किया हो, या कुछ तेल लगाया हो अलग तरीके का, नवजात बच्चे को गाय का दूध पिलाया हो, उस वजह से रैश होता है, तो वो एक दूसरा रैश हुआ। और एक इस वजह वो एलर्जिक रैश हो गया आपका। और एक ये वाले रैशेज़ जो गर्मियों में आते हैं वो आप एक्ने से डिफ्रेंशिएट करोगे, हो सकता है बच्चे को एक्ने हो रहा हो या जो टीनेज बच्चे हैं, जैसा कि मैंने बताया कि पोर्स ब्लॉक हो गए हों तब हो रहा है। तो उसमें हमें पहले तो फेस वॉश बच्चों का करना है, जो टीनेज बच्चे के लिए मैं बता रही हूँ कि हाँ टीनेजर्स के लिए फेस वॉश रेगुलर इंटरवल पे करते रहना है, सनस्क्रीन लगा के निकलना है, लाइट सनस्क्रीन हो, और उसको स्किन केयर करना है बच्चों को। हमेशा ऑयली खाना खाने से बचें, ऐसा नहीं है कि आप तला भुना ये सब खाना खाने से अभी गर्मियों में बचना है। लाइट फूड, जितना ज़्यादा हाइड्रेशन हो सके उतना हाइड्रेशन लेना है, पानी पीते रहना है, नारियल पानी पीना है, नींबू पानी पीना है, एरिएटेड ड्रिंक्स, जैसे गर्मी में अगर बच्चों को बहुत लग रहा है कि हाँ हमें कोल्ड ड्रिंक पीना है, उससे अच्छा रहेगा, पर कोल्ड ड्रिंक वगैरह नहीं लेना है, बाहर का चीज़ नहीं लेना है। तो जितना हाइड्रेटेड रहेंगे, जितना ज़्यादा स्किन केयर करेंगे, सनस्क्रीन लेके निकलेंगे, तो मुझे लगता है उससे हम रैशेज़ से बचेंगे। और बाकी कुछ अगर मान लीजिए खुजली के साथ रैश आ रहा है, बहुत बार इचिंग का प्रॉब्लम होता है, तो उसके लिए कुछ मेडिसिन्स होते हैं, एंटीहिस्टामिनिक्स होते हैं, आप लाइट मेडिकेटेड पाउडर्स का इस्तेमाल कर सकते हो। ये सारा चीज़ अगर आप करोगे तो मुझे लगता है कि आप रैश को और स्किन डिजीज़ेस को काफ़ी कंट्रोल कर पाओगे गर्मियों में।
मैम, इसके अलावा अगर हम नवजात बच्चों की बात ले लें तो नवजात बच्चों को डायपर पहनाया जाता है, डायपर से भी बहुत बार क्योंकि रैश हो जाते हैं, तो ऐसे में उनके लिए आप क्या बताना चाहेंगे?
डायपर आप, एक तो मैं बोलना चाहूँगी कि आप रेगुलरली 24/7 डायपर का, देखो आप स्किन भी हमारा एक पार्ट है बॉडी का, उसे भी सांस लेना होता है, तो 24 इंटू सेवन आप डायपर का इस्तेमाल मत कीजिए। हाँ, पर जब ज़रूरत है तो तो डायपर करना ही है और हर चार पाँच घंटे पे आप डायपर चेंज करते रहो। डायपर क्रीम्स आते हैं, जिंक ऑक्साइड उसमें उसका इंग्रेडिएंट होता है जो कि एक बैरियर जैसा काम करता है रैश होने से, ठीक है। तो बहुत सारे मेडिकेटेड डायपर क्रीम्स हैं, आप डायपर क्रीम्स का यूज़ कर सकते हो। प्री डायपर क्रीम्स भी होते हैं, या फिर अगर डायपर रैश हो गया उसके लिए भी क्रीम्स मिलते हैं, वो सारा यूज़ करो। तो उसमें हम बच्चों को डायपर रैश से बचा सकते हैं।
तो अगर नवजात बच्चों की हम बात कर लें तो उनके शरीर पे या फिर जैसे कि आपने स्किन केयर की बात की, स्किन केयर बताया, वैसे ही नवजात के लिए कोई ऐसी चीज़ स्किन केयर में ऐड कर सकते हैं?
नवजात को रोज़ आपको नहलाना है, ऐसा नहीं है कि न बच्चे तुरंत हुए हैं तो उन्हें नहाना नहीं है, नहाना रोज़ है। नहा के अच्छे टॉवल से, साफ़ कॉटन कपड़ों से उन्हें पहना देना है और बिल्कुल लाइट फैब्रिक के, बिल्कुल प्योर कॉटन कपड़े पहनाना है। मेडिकेटेड पाउडर्स आप यूज़ कर सकते हो, नारियल तेल यूज़ कर सकते हो, बाकी आप सरसों तेल वगैरह अवॉइड करो और हाइड्रेशन मेंटेन करो। मैं बार बार बोलूँगी रेगुलर Breastfeed कराओ। अगर बच्चे नवजात हैं तो आप सात से आठ बार Breastfeed कराओ और बच्चे को इतना करेंगे और बस ये ध्यान देना है कि आप वुलन कपड़ा या गंदा कपड़ा, इस तरह का कपड़ा नहीं पहनाना है। अच्छा स्वच्छ कपड़ा, साफ़ कपड़ा पहना के बच्चे को अच्छे से नहा के अच्छे से रखना है, डायपर क्रीम का यूज़ करना है, रेगुलर Breastfeeding करना है। ये सारा करोगे तो बच्चे का स्किन अभी हेल्दी रहेगा।
तो शुक्रिया डॉक्टर साहिबा जो आपने बताया है कि बच्चे के स्किन पे जो लाल चकत्ते हो जाते हैं या फिर टीन एज में भी जो ये समस्या होती है उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो आप डॉक्टर समीक्षा शर्मा को सुन रहे थे, जिन्होंने पूरी जानकारी हमारे साथ साझा की है कि बच्चों को अगर स्किन रैशेस की समस्या हो रही है खासकर गर्मियों के दिनों में, और नवजात बच्चों का भी स्किन केयर कैसा हो सकता है, टीनेज बच्चों का स्किन केयर कैसा हो सकता है, तमाम जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कर ले, फेसबुक पेज को लाइक कर ले। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।